तो दोस्तो बात ऐसी है एक बार एक व्यक्ति दिल्ली जाने की सोच रहा था और सोचते सोचते वो तैयार भी हो गया उसने पैसे भी रख लिये किराया भी रख लिया दो जोड़ी कपड़े भी डाल लिये बैग में उसके बाद वो बस इस्टेंड पर पहुँच गया वहां सोचता रहा कि दिल्ली जाओं या नहीं जाओं उसका मन था दिल्ली जाने का उसको ये नहीं बता था कि दिल्ली क्यों जाना है बस मन था बस आगई और वो फिर भी सोच रहा है बस मैं बैठूं नहीं बैठूं मेरा मन है दिल्ली जाने का और वो बस में नहीं बैटा मन नहीं किया उसका बस में बैटने का उसका दिल्ली जाने का मन तो था बट बस में बैटने का मन नहीं था क्यों? क्योंकि बस का किराया था डाई सो रुपे डाई सो रुपे खर्च हो जाएंगे मेरे डाई सो रुपे खर्च हो जाएंगे मेरे तो मैं नहीं जा रहा दिल्ली और सिर्फ डाई सो क्यों खर्च होंगे फिर आने में डाई सो खर्च होंगे फिर खाने पीने में भी हो जाएंगे कुल मिलाकर यार हजार पंद्रह सो रुपे खर्च हो जाएंगे अब मैं दिल्ली नहीं जा रहा हूँ और आपको पता है फिर क्या हुआ वो व्यक्ति दिल्ली नहीं गया सिंपल सी बात क्यों नहीं गया दिल्ली हो तो कि उसका मन था दिल्ली जाने का बट दिल्ली जाने का उसके पास कोई कारण नहीं था अब 1500 खर्च हो जाएंगे उसको लगाए तो वेस्ट हो जाएंगे तो अब यह सी बात है आज में 1500 खर्च नहीं करेगा वो तो वेस्ट होने वाले हैं तो आदमी पैसा क्यों वेस्ट करेगा आदमी तो बुद्धिमान है ना बुद्धिमान व्यक्ति पैसे वेश्ट नहीं करते और उसने बिल्कुल सही किया और मैं इस व्यक्ति का सम्मान करता हूँ इसने तो बिल्कुल ठीक किया भाई इसके पास कोई कारण नहीं था दिल्ली जाने का तो दिल्ली क्यों जाता बट मेरे पास पिछले हफते दिल्ली जाने का कारण था, राइट, तो मैंने सुचा बस से जाऊं या टेक्सी से जाऊं, नहीं यार, बस से जाऊंगा, तो बहुत आस-पास सोर्स अराबा होगा, मेरा थॉर्ट प्रोसेस अफेक्ट हो सकता है, हो सकता है, जैसे वातावरन में आप रहते हैं मैंने का वस के साथ जाऊंगा, तो मेरे 1500 रुपे खर्च होंगे आज शाम तक, बट अगर टेक्सी से जाऊंगा, तो मेरे पूरे 3500 रुपे खर्च होने वाले हैं, मैंने का, तो 1000 रुपे लगभग जादा खर्च हो जाएंगे, पर टेक्सी में जाएंगे, तो सकून के हो सकता है हम एक दो वीडियो बना लें एक दो आइडिया हमारे दिमाग में आ जाएं एक दो बड़ी आजी कॉल कर लें हम लोग किसी ने भाई चांस हमारे पास कॉल की तो हम उससे बात भी कर पाएंगे यह डिसीजन हमने ले लिया और हम दिल्ली की तरफ चल दिए रास्ते म में एक भाई का फोन आता है कि गुरू जी मुझे आप से LMS लेना है मुझे आप से बात करनी है कौन सा LMS लेना है कैसे लेना है क्या करना है मैं ठीक है जी बात कर लो तो उन्होंने बात चीट की हमारी बात हुई पूरे पौने घंटे अब बस में तो यह पॉसिबल नहीं था और बहुत सारी background noise आती तो उस बंदे को भी अच्छा नहीं लगता था तो हमनी बड़ी आराम से बात हुई और ultimately वो बंदा इतना impress हुआ बात्चीत से क्योंकि मैं भी फिरी होके बात कर रहा था फिरी ही था और बंदे ने एक LMS खरीद लिया मेरे affiliate ID से और उस affiliate link से हमें ज हमारा सहट रहे क्या होगा यह हमें नहीं बता था बट हमने डिसाइड कर लिया था कि जो कुछ होगा सही तरीके से होगा तो आप सही तरीके से काम करोगे तो रिजल्ट भी सही तरीके से आएंगे यह सोचके किया था और यूनिवर्स ने सुन ली और हमें affiliate income आ गई आपने कोर्स इतना मज़िदार बनाया है ठीक है भाई तो आगे की income भी set कर गया भाई तो आप यहां समझने की कोशिश करें पहले मैंने दिल्ली जाने का डिसाइड किया क्योंकि मेरा दिल्ली जाना जरूर ही है जिस काम के लिए मैं जा रहा हूं वो होना ही होना है तो मेर कि मीटिंग भी अच्छी रहेगी जहां मैं जा रहा हूं वो भी सही रहेगा और मैं ठकूंगा नहीं फिर मुझे आटो नहीं लेना पड़ेगा रिक्सा नहीं लेना पड़ेगा मेरे पास reasoning है कारण है वाई क्यों करना है कोई काम तो वो डिसाइड किया उसकी वैसे हम महा स कि आपके बास जब तक कोई बहुत बड़ा कारण नहीं होगा न दोस्त आप कहीं जाओगे नहीं आप सिरिफ यह सोचते रहोगे और 100 रुपे खर्च हो जाएंगे 200 रुपे खर्च हो जाएंगे आप अपनी knowledge share करना चाते हो digital कोश बना चाते हो बड़ आपके बास कारण न बहुत महँगा है यह माइक तो बहुत महँगा है सस्ता माइक देख लूँ आप excuse देते रहोगे आप एक कोच को छोड़गे दूसरे कोच के पास भी जाओगे आप excuses भी दोगे आप यह कोगे मेरी तबीत खराब है आप यह कोगे कि अभी मेरा mood set नहीं है आप यह कोगे कि जब आपके पास यह नहीं होगा कि कोई काम क्यों करना है आपको कोच बनना है डिजिटल मार्केटिंग करनी है क्यों करनी है आपको इस चीज़ का भी रीजन चाहिए दोस्त कि पैसे क्यों कमाने है बहुत सारे पैसे क्यों कमाने है अगर आपको पास रीजन नहीं होगा न नमस्कार